हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का आपके अपने Rashmi vlog Rajasthani recipes YouTube channel में। आज मैं आपको बिना घी के, बिना तेल के बेसन का दानेदार mohanthal बनाना बता रही हूँ। हमारी वीडियो आपको पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और एकदम सिंपल और बहुत इजी तरीका और जो इंग्रेडिएंट्स है सभी के घर में मिल जाते हैं। आप चा, जब चाहे इस बर्फ़ी को बना सकते हैं, बहुत ही बढ़िया बनती है और एकदम सिंपल तरीका है, इजी है, फटाफट में आप इसे अपने घर पे तैयार कर सकते हैं। आप देख सकते हो कितनी सॉफ्ट और डिलीशियस बन करके तैयार हुई है। तो इसी तरह की अगर आप बर्फ़ी बनाना चाहते हो बिना घी के और बिना तेल के तो इस वीडियो को पूरा देखिएगा और वीडियो आपको कैसे लगा आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और एक बार ट्राई कीजिएगा, बिल्कुल अच्छी बनती है, बहुत ही परफेक्ट बनती है, बहुत ही टेस्टी बनी है। तो ज़रूर आप इसे बनाइएगा, एकदम से दानेदार बनती है, जिसका दाना दाना मुंह में जाते ही घुलने लगता है। तो चलिए इसे बनाने के लिए मैंने लिया है एक कप बेसन का आटा। तो आप देख सकते हो ये है बिल्कुल बारीक वाला बेसन और इसे सबसे पहले हम दानेदार बनाएंगे। तो बेसन को दानेदार कैसे बनाना है, अब इसके अंदर मैं दूध का इस्तेमाल नहीं कर रही हूँ, यहाँ पे मैं एक चम्मच दही का इस्तेमाल कर रही हूँ। और ये लिया है मैंने ताज़ा और एकदम से मीठा जमा हुआ दही है। इसको अच्छे से पूरे बेसन के अंदर मिक्स कर लेंगे। तो दही का ऊपर का जो मलाई का पार्ट होता है वो मैंने लिया है और इससे पूरे बेसन को इस तरह से कोट कर लेंगे। यानी बेसन हल्का हल्का सॉफ्ट हो जाना चाहिए, गीला हो जाना चाहिए, बिल्कुल हल्का। तो इस तरह से आपके पूरे बेसन के अंदर जैसे दही कोट होगा तो इसके अंदर पूरा दाना दाना बन जाएगा। कुछ बड़े दाने और कुछ मोटे, तो इन सबको हमें छानना है। तो दो से तीन मिनट तक अच्छे से मिक्स करने के बाद आप कोई भी छकनी लेकर के इसे छानिएगा। तो आप देख सकते हो इस तरह की छकनी हमारे सभी के घर में अवेलेबल होती है। तो सारे बेसन को जो हमने तैयार किया है उसको हम छकनी से छान लेंगे। तो इस तरह से आपको एकदम से दरदरा जो बैटर मिल जाएगा, आप देख सकते हो बिल्कुल से नीचे जो निकलेगा बिल्कुल से दानेदार बेसन तैयार हो जाएगा। तो बेसन को दानेदार बनाने की है ये प्रोसेस और ये बिल्कुल परफेक्ट प्रोसेस है। इसके अंदर मैंने दही डाला है आज। पहले जो एक बार मैंने वीडियो अपलोड की थी उसके अंदर मैंने दूध और पानी से इसको दानेदार बनाया था। तो दूध और घी से, सॉरी पानी नहीं, दूध और घी से इसको दानेदार बनाया था। तो आप चाहे तो दही ले सकते हैं, दही की जो ऊपर मलाई वाला दही जो जमा हुआ होता है ताज़ा दही, वो आप चाहे तो घी और दूध से इसको इस तरह से दानेदार बना सकते हैं। प्रोसेस यही है। तो हमारा दानेदार बेसन बिल्कुल से रेडी है। अब हम चलते हैं गैस की तरफ। पैन के अंदर डालेंगे दानेदार तैयार किया हुआ बेसन और बिना घी और तेल डाले हम इसे रोस्ट करेंगे।
तो आपको इसके अंदर रोस्ट करते समय घी और तेल का यूज़ नहीं करना है। आप चाहें घी के नहीं बना रहे हो तो तेल का यूज़ कर सकते हैं और घी से बना रहे हो तो आप इसके अंदर घी डाल के भी यूज़ कर सकते हैं। परंतु काफ़ी सारे सब्सक्राइबरों की डिमांड थी कि अगर घी ना हो तो हम mohanthal कैसे बनाएँ। तो घी ना हो इसके लिए मैंने इसको बहुत कोशिश कर दो तीन बार इसको पूरा अच्छे से ट्राई किया, फिर तब बाद में मैं आपके लिए ये वीडियो लेकर आई हूँ कि आप इस तरह से बना सकते हो। बहुत ही अच्छी बनती है और टेस्टी बनती है, बहुत मज़ेदार बर्फ़ी बनी थी। तो आप देख सकते हो मैं बिना घी बिना तेल डाले इसको रोस्ट कर रही हूँ। दानेदार जैसे हम सूजी रोस्ट करते हैं ना, ठीक वैसे ही, पर इसको रोस्ट करते हुए आपको लगभग 10 से 15 मिनट लगेंगे, क्योंकि हमें इसको रोस्ट करना है बिल्कुल स्लो फ्लेम पे और कढ़ाई का भी ध्यान रखना है, नॉन स्टिक कढ़ाई होनी चाहिए ताकि इसके चिपके भी नहीं कढ़ाई। तो आप कोई सी भी ले सकते हो। वैसे मैंने दो तीन कढ़ाई में अलग अलग में इसको रोस्ट करके देखा था, बिल्कुल भी नहीं चिपक रहा था और पंद्रह मिनट तक मैंने इसको रोस्ट कर दिया। अब आप कलर भी देख सकते हो हमारे बेसन का कितना प्यारा कलर आ गया है। और अब हम निकाल लेंगे इसे किसी बर्तन के अंदर। कढ़ाई अभी गर्म है और आप इसे किसी नॉर्मल किसी भी बर्तन में निकाल सकते हैं। तो मैंने इस बर्तन में निकाल दिया इसको। अब इसी पैन के अंदर हम बनाएंगे चाशनी। तो देखिए चाशनी के लिए मैंने एक कप शुगर लिया है। जितना मैंने बेसन लिया था ना उतना ही मैंने शुगर लिया है और आधे कप से थोड़ा सा ज़्यादा पानी लिया है। दोनों को डाल करके अच्छे से पहले शुगर को मेल्ट कर लेंगे और जैसे ही शुगर मेल्ट हो जाएगी तो हम इसकी चाशनी प्रिपेयर करेंगे। तो हमें एक या दो तार की चाशनी प्रिपेयर नहीं करनी है, यहाँ पे हमें सिर्फ चिपचिपी चाशनी बनानी है। जैसे हाथों के ऐसे चिपचिपापन आ जाए ना तो वैसी ही चाशनी, क्योंकि एक या दो तार की चाशनी करने के बाद आपका जो बेसन है वो सॉफ्ट नहीं होगा, इसलिए ध्यान रखना। जैसे ही आपको इस चिपचिपी लगने लगे तो आप उसके अंदर अपना सेका हुआ बेसन डाल लेना। इसी बीच मैंने इलायची पाउडर इसके अंदर डाल दिया था, मैं आपको भूल गई थी बताना। मैंने चाशनी के अंदर थोड़ा सा इलायची पाउडर और थोड़ा सा ऑरेंज फूड कलर डाल दिया है और इसको भी अच्छे से मिक्स करके फिर मैंने डाल दिया ये बेसन सेका हुआ। बस अब आपको इसको चलाते हुए पकाना है। यहाँ पे आपका बेसन भी पकेगा और आपकी चाशनी भी गाढ़ी होती जाएगी। तो आप देखिए कितना प्यारा सुनहरा कलर आया है बेसन का। इस mohanthal barfi को मैंने दो से तीन बार बना करके फिर आपके साथ में ये वीडियो शेयर किया है। तो आप देख सकते हो कितना अच्छा सा प्यारा कलर आ रहा है और बेसन भी घुल रहा है। मज़ेदार बात यह है कि जो हमने चाशनी कच्ची रखी थी, एक तार की नहीं बनाई थी, उसमें क्या होता है कि बेसन फूल जाता है कच्ची चाशनी के अंदर। और ये मैंने लिया एक कप मावा। मावा दूध का भी, भी मैंने तैयार किया था, इसलिए मावा थोड़ा लिक्विड है और ये दूध का मावा आप ज़रूर डालिएगा। और मावा नहीं है तो आप यहाँ पे मिल्क पाउडर भी डाल सकते हो, कोई दिक्कत नहीं होगी। तो जितना आपने बेसन लिया था मैंने उतना ही मैंने यहाँ पे मावा डाल दिया है दूध का तैयार करके, ताकि मावे से इसका टेस्ट एकदम से बढ़िया हो जाएगा। कुछ भी इसमें आपको कमी महसूस नहीं होगी कि इसके अंदर मैंने घी से नहीं सेका है या वो है, कुछ भी कमी नहीं रहेगी। बिल्कुल अच्छे से आपका mohanthal बनेगा। और दानेदार देखिए आप, बैटर तो आप देख ही रहे हैं कितना दानेदार बैटर बन करके तैयार हुआ है। बस इसको अब मावा डालने के बाद लगभग दो से तीन मिनट तक अच्छे से पकाना है, मीडियम फ्लेम पे, ना स्लो फ्लेम ना हाई फ्लेम। मीडियम फ्लेम पे मैंने दो से तीन मिनट तक पका लिया। एकदम से दानेदार हमारा पूरा बैटर तैयार हो गया है। एक मिनट और पकाऊंगी मैं इसे, थोड़ा सा गाढ़ा हो जाए। जब ये कढ़ाई थोड़ी छोड़ने लगेगी तो हम समझ जाएंगे कि हमारा बैटर जमने के लिए तैयार हो गया है। और आप इसको चेक भी कर सकते हैं, थोड़ा सा बैटर कटोरी में निकाल लीजिए, उसको हाथों में लीजिए। अगर हाथों के नहीं चिपक रहा है तो आप समझ जाइए कि बैटर की बर्फ़ी आसानी से जम सकती है। तो अभी मैंने देखा कि ये थोड़ा सा चिपक रहा हाथों के बैटर, तो एक से दो मिनट तक और पकाना है और उसके बाद में गैस का फ्लेम बंद करके एक से दो मिनट तक इसको ठंडा करना है। थोड़ा सा ठंडा हो जाए तो ये थोड़ा और गाढ़ा हो जाता है और उसके बाद हम इसको जो जिसमें भी हम बर्फ़ी बना रहे हैं उस बर्तन के अंदर इसको ट्रांसफ़र कर देंगे। तो आज मैं इसको केक टिन में ट्रांसफ़र कर रही हूँ। गैस का फ्लेम मैंने बंद कर दिया था और दो मिनट तक ठंडा भी कर लिया है। अब इसको इसके अंदर पूरा ट्रांसफ़र कर देंगे। बिल्कुल से परफेक्ट, एकदम परफेक्ट जो बैटर बना है, क्योंकि बैटर जैसे ही डाल रहे हैं ना वैसे थोड़ा थोड़ा गाढ़ा होने लगा है, ऐसे हल्का हल्का टाइट होने लगता है, तो पता चल जाता है कि आपका बैटर है बिल्कुल सही है। और नहीं तो अगर लिक्विड और चाशनी की कमी रह जाती है तो ये क्या है, बैटर गीला गीला ही रह जाता है। तो मैंने इसकी बूंद को देखा, ये हार्ड हो रही है, मतलब बिल्कुल से परफेक्ट जम करके तैयार हो जाएगी। तो इसको मैं लगभग एक घंटे के लिए ऐसे ही छोड़ दूंगी। थोड़े से ऊपर से ड्राई फ्रूट से गार्निशिंग कर दिया है और एक घंटे के बाद देखिए बिल्कुल से बर्फ़ी जम करके तैयार हो गई है। और अब मैं आपको इसको कटिंग करके भी बता देती हूँ कि कितनी सॉफ्ट बनी है, एकदम सॉफ्ट और डिलीशियस। तो दोस्तों एक बार ट्राई ज़रूर कीजिएगा और आपकी बर्फ़ी कैसे बनी, mohanthal कैसे बना, मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। बस बनाते समय आपको आधा लीटर दूध का मावा निकाल करके मिक्स करना है, फिर आपकी बर्फ़ी का टेस्ट देखिएगा। आप सोच भी नहीं सकते कि बिना घी तेल के इतनी टेस्टी बर्फ़ी बन जाती है क्या। मैंने इसके अंदर आधा लीटर दूध का मावा यूज किया है। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और कमेंट करना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो चलिए थोड़ा सा तोड़ करके आपको बता देते हैं। देखिए कितनी सॉफ्ट बनी है, वाह क्या दाना दाना खुला हुआ, मुंह में लेते ही घुलने वाली बर्फी। Thanks for watching, thank you.